Good morning everyone. बच्चे हमने ऑफलाइन में यूनिट फिफ्थ स्टार्ट किया हुआ था तो यूनिट फिफ्थ हमने आधा किया था, कुछ एक टॉपिक्स बच गए थे तो अब हम दोबारा से ऑनलाइन हमें करने पड़ेंगे तो हम वही यूनिट फिफ्थ जहाँ तक मैंने कराया हुआ था उसी के नेक्स्ट हम कैरी करेंगे, ठीक है? तो मैंने आपको ट्रांसपोर्टेशन वाला सारा करवा दिया था, method of transportation of fish. उसके बाद हमारे पास बच चुका था मेथड ऑफ हार्वेस्टिंग, ठीक? मेथड ऑफ हार्वेस्टिंग या फिर डायरेक्ट सिलेबस में मेंशन किया हुआ है Fishing Gears, ठीक है? तो हम वही करेंगे, Fishing Gears वाला टॉपिक हम करेंगे और दो तीन टॉपिक नेक्स्ट बच गए हैं तो वो हम आराम से अब ऑनलाइन में ही करेंगे, ठीक है? अब बच्चे Fishing Gears की पहले बात करें तो ये ऐसे टूल्स होते हैं हमारे पास, ऐसे इक्विपमेंट्स होते हैं जिनको हम यूज करते हैं to capture the aquatic organism, ठीक? अक्वेटिक ऑर्गेनिज्म या फिर हम फिशेस भी बोल सकते हैं, पर्टिकुलरली अगर हम बोलें तो फिशेस बोल सकते हैं। इनको कैप्चर करने के लिए या पकड़ने के लिए जो इक्विपमेंट्स या टूल्स यूज किए जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, Fishing Gears बोलते हैं, ठीक? अब बच्चे इनको आ, मतलब जो Fishing Gears या जो इक्विपमेंट है यूज कौन करता है, इनको हम एंगलर्स बोलते हैं। अपनी लैंग्वेज में हम बोलते हैं ना मछेरा, ठीक है? तो मछेरे को ही हम क्या बोलते हैं, एंगलर बोलते हैं, जो क्या करता है फिशिंग या फिश टैकल, फिशिंग टैकल मतलब मछली पकड़ने के प्रोसेस को क्या बोलेंगे, फिशिंग टैकल, ठीक? तो करता कौन है, ये एंगलर करता है, और जो इंस्ट्रूमेंट या जो इक्विपमेंट यूज किए जाते हैं उनको हम Fishing Gears बोलते हैं, ठीक है? तो बच्चे हमारे पास बहुत सारे variety of Fishing Gears available होते हैं, जिनमें कुछ एक हैं जैसे कि Hooks and Lines हैं, Cast net है, ड्रैग नेट है, गिल नेट है एंड डैंगलिंग नेट है। ये पांच कुछ मेन टाइप के ऐसे Fishing Gears हैं जो वाइडली जो है यूज किए जाते हैं। अब सबसे पहले हम बात करें Hooks and Lines की। हुक्स और Lines का मतलब है सिंगल फिशिंग लाइन, मतलब इसमें हमने ये इस तरह का इक्विपमेंट है, इसको हैंडल करने के लिए एक ही बंदा काफी होता है, बहुत ज्यादा बंदूक की जरूरत नहीं होती, एक ही बंदा आराम से इसको क्या कर सकता है, हैंडल कर सकता है, ठीक है। अब बच्चे पहले हम बात करेंगे हुक की, उसके बाद हम आएंगे लाइन पे, ठीक है। तो ये बच्चे <clears throat> जो हमारे पास हुक होता है ये एक ऐसी डिवाइस होती है जिसको हम मछली पकड़ने के लिए कैचिंग फिश यूज करते हैं। और किस तरह से कैच करते हैं बच्चे, हुक पता है कर्व्ड टाइप की, आगे से कर्व्ड होती है, इसको दरिया में या जहाँ पॉन्ड पे जहाँ से हमने फिशिंग करनी है वहां डाला जाता है और फिश को एंटेंगल मतलब फिश को पकड़ा जाता है उसके माउथ से, ठीक है। फिश को एंटेंगल किया जाता है हुक से। पतली लंबी एक रॉड होती है, इस तरह से रॉड होती है, आगे ऐसे हुक टाइप की होती है। हुक रॉड के थ्रू हम इसको पानी में फेंकते हैं और यहाँ हुक से जो है फिश उसके साथ कैच हो जाती है, ठीक। और मोस्टली मोस्टली मौत से ही कैप्चर होती है, या फिश में जो ओपरक्यूलम वाला पोर्शन होता है ना, ऐसे ओपरक्यूलम वाला, वहां से ये कैप्चर हो जाती है और इसकी वजह से उतनी वाउंड वगैरह जख्म नहीं होते फिशेस को, ठीक है। अब बच्चे जो हुक हम यूज करते थे पहले टाइम पे, एंशिएंट टाइम पे, हुक जो थी बिल्स ऑफ ईगल, बिल क्या होता है बच्चे, बीक, ईगल की जो बीक होती है ना कर्व्ड टाइप की, उसको यूज किया जाता था, या कोई हड्डी का हम यूज कर लेते थे, या शेल होते हैं ना, जैसे मोलस्कन मोलस्कन्स के होते हैं शेल, उनको हम यूज़ कर लेते थे। हॉर्न्स जो सींग वगैरह होते हैं, या फिर थॉर्न्स ऑफ कांटे होते हैं ना प्लांट के, उनको हम यूज़ करते थे मछली पकड़ने के लिए, ठीक है। उसके बाद आजकल के टाइम पे मेटालिक हुक मोस्टली यूज़ की जाती है, metallic hook mostly most commonly या वाइडली यूज़ की जाती है। अब अगर हुक की बात करें, हुक जो है, एक हुक हमारे पास अप्रोक्सीमेटली चार मेन रीजन से बनती है। एक उसका आई वाला पोर्शन आ जाता है जहां से हम पकड़ के फेंकते हैं, उसके बाद शैंक आ जाता है, बेंड आ जाता है और स्पीयर आ जाता है। स्पीयर के थ्रू, स्पीयर की हेल्प की वजह से हम फिश को एंटेंगल या फिश को पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे ये था हमारे पास हुक का। अब अगर लाइन की बात करें, लाइन एक कॉर्ड की शेप में होती है और इसको हम यूज करते हैं फिशिंग के लिए, मतलब मछली पकड़ने के लिए। और ये जो लाइन है फिश लाइन, या तो सिल्क की बनी होती है, बड़ी रेयरली हम कॉटन की बनाते हैं, क्योंकि कॉटन और सिल्क को अगर कंपेयर करो, कॉटन कच्चा होता है, सिल्क जो है उसकी कंपैरिजन में पक्का होता है, ठीक है। तो हम कॉटन की कम यूज करते हैं लाइन, मोस्टली सिल्क की यूज की जाती है। आज के टाइम पे आज के टाइम पे नाइलन की या पॉलीथीन या डायनीमा, डायनीमा क्या होता है, बड़ा लाइट वेट का सिल्क होता है, इसको हम यूज करते हैं लाइन बनाने के लिए। और ये बच्चे ये इस तरह की लाइन, ये सिल्कन वाला पोर्शन आ गया, इसके साथ बहुत सारी Hooks अटैच की हुई हैं और एक साथ पे एक ही बंदा यहाँ से पकड़ के पूरा पानी में फेंकेगा और इसके साथ क्या है, बहुत सारी फिशेज जो हैं एंटेंगल हो जाती हैं, ठीक है। तो बच्चे ये फिश लाइन आ गई। उसके बाद सेकेंड वाली है Cast net. Cast net बच्चे <clears throat> या इसको थ्रो नेट बोला जाता है, एक सर्कुलर टाइप की नेट होती है, वेट इसका बड़ा कम होता है और इसको हम पर्टिकुलरली यूज करते हैं फॉर फिशिंग या फिर फिश टैकलिंग, ठीक, फिश टैकलिंग। इसको क्या किया जाता है बच्चे, इस तरह से इसको पानी में फेंका जाता है, पहले हवा में ही इसको उछाल के अच्छा खासा स्प्रेड, मतलब जब हम इसको फेंकते हैं ना पानी में, तो पहले हवा में पूरी ये ऐसे स्प्रेड हो जाती है। हवा में स्प्रेड होने के बाद पूरा जाके ये सिंक होती है पानी में, ठीक है। तो बच्चे ये जैसे मॉस्किटो नेट मच्छरदानी होती है ना, उस तरह की नेट की होती है, लेकिन इसके मैं डायग्राम बता देती हूँ, डायग्राम इसकी, हाँ ये वाली, ठीक है। तो यहाँ से पकड़ के पहले पूरा हवा में ऐसे स्प्रेड होगी और यहाँ पे ये सिंकर्स लगे हुए हैं, ठीक है। ये क्या है, सिंकर्स, जिसकी वजह से पानी में पूरा ये जाके सिंक मतलब डूब जाती है, ठीक है। सिंकर्स की हेल्प की वजह से ये डूब जाएगी। तो इसको पहले पूरा हवा में ऐसे फैलाया जाता है, फिर जाके वो पानी में डूब जाती है सिंकर्स की हेल्प की वजह से। और जो ये स्ट्रिंग है जिसकी वजह से ये हम खींचते हैं, ये यहाँ से, ये किसकी बनी होती है, नायलन या पॉलीथीन वगैरह की हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो बच्चे इसको यूज कैसे किया जाता है, पूरा जैसे हवा में ऐसे फेंका जाके वो सिंक हो गई, फिर डोरी जो है पीछे स्ट्रिंग उसको हम खींचते हैं और वो पूरी क्लोज हो जाती है और क्लोज होने की वजह से उसके बीच में जो मछलियां वगैरह आ जाती हैं उनको हम निकाल लेते हैं, ठीक। तो मतलब हम क्या करते हैं, पूरा इसको स्प्रेड करते हैं पहले पानी के ऊपर, पानी के ऊपर स्प्रेड होने के बाद वो बीच में सिंक हो जाएगी, फिर हम स्ट्रिंग धागे को खींचेंगे पीछे और उसकी वजह से वो जो क्लोज हो जाएगी नेट, जैसे कि यहाँ से हमने खींचा और ये पूरी क्लोज हो गई, इसके अंदर जो मछलियां आ गई उनको हम आराम से क्या कर सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बच्चे हमारे पास क्या है, एक Cast net, ठीक है। तो आज मैं दो ही कराऊंगी, एक हमने किया है Hooks एंड Lines, दूसरा हमने किया है Cast net. बाकी तीन टाइप्स बच गई हैं, वो हम कल करेंगे। अब इसमें अगर कोई कंफ्यूजन होगी तो आप मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हो, आज यहीं तक रखते हैं। Thank you so much.